हाय गाइस, आज के आर्टिकल में आपके लिए आया है डीएलएड की फीस में बढ़ोतरी संभव है, मतलब इस साल बढ़ोतरी होना संभव है, यहाँ पे बताया गया है। और बीएड का जो शुल्क है वो अगले साल तय होगा, इस साल मतलब इसमें नहीं बढ़ेगा। आगे लिखता है नए सत्र के लिए फिर निर्धारित होगा डीएलएड का शुल्क। ठीक है, यहाँ पे पूरा डिटेल से हम समझ लेते हैं। Diploma in elementary education DElEd, जिसका आज से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू होना है, कि पढ़ाई नए सत्र में थोड़ी महंगी हो सकती है, इसमें फीस में बढ़ोतरी संभव है। साल 2017 में तीन साल के लिए डीएलएड की फीस तय की गई थी। इसके अनुसार शिक्षा सत्र 2020-21 से डीएलएड के लिए नया शुल्क लागू होगा। अफसरों का कहना है कि अभी नया शुल्क तय नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही इसकी समीक्षा की जाएगी। इसके अकॉर्डिंग फिर शुल्क लागू होगा। वहीं दूसरी ओर बीएड के शुल्क के अगर बारे में बात करें तो इसमें बढ़ोतरी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, आगे लिखते हैं यहाँ पे, इसकी फीस में समीक्षा साल 2021-22 के अनुसार होगा। ठीक है, मतलब इस साल इसमें नहीं होगा। आगे लिखते हैं इसमें, इससे पहले डीएलएड के कोर्स की अवधि दो साल की है। स्कूल शिक्षा विभाग की ओर से डीएलएड की पढ़ाई के लिए शुल्क कुछ साल पहले तय किए गए। कॉलेज को दो कैटेगरी में रखकर फीस निर्धारित किया गया। ए कैटेगरी वाले कॉलेज को बहुत अच्छे की श्रेणी में रखा गया और इसके फीस बीस हजार रुपये प्रति वर्ष निर्धारित किया गया, जबकि बी कैटेगरी वाले कॉलेज को अच्छे की श्रेणी मानते हुए उन्नीस हजार रुपये प्रति वर्ष निर्धारित किया गया था। यह शुल्क 2017 से 18, 18 से 19 और 19 से 20 के लिए था। इस फीस की अवधि खत्म हो गई है। डीएलएड में नए सत्र को लेकर एडमिशन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, जो कि आज से आपका चालू होगा। काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस चैनल पर आपको आज ही वीडियो मिल जाएगा कि आपको कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अपने फ़ोन से ही करना है। आगे लिखता है इसलिए फीस को लेकर फिर से चर्चा हो रही है। शिक्षाविदों का कहना है कि दस प्रतिशत तक बढ़ोतरी हो सकती है। तो बात करें कितना बढ़ेगा यहाँ पे, दस प्रतिशत तक यहाँ पे बढ़ेगा। क्लियर है। देखिए यहाँ पे कहा गया है डीएलएड के लिए कल से भरे जाएंगे विकल्प फॉर्म। कल से मतलब आज, आज आपका छः अक्टूबर है, आज से आपका फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ सीट बताया गया अट्ठासी कॉलेजों में डीएलएड की 6570 सीटें हैं। ऑफिशियल साइट भी यहाँ पे दिया है। बात करें बीएड की फीस की समीक्षा के बारे में तो ये अगले साल होगा। यहाँ पे लिखता है बीएड की निर्धारित फीस नहीं बढ़ेगी, ठीक है, इसकी समीक्षा अगले साल होगी। तो यहाँ पे इस साल के लिए कितना है, तो यहाँ पे भी तीन कैटेगरी निर्धारित किया गया है बीएड के लिए। एक जो आपका कैटेगरी उसमें उनतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये प्रति, और दूसरी कैटेगरी में तीस हज़ार नौ सौ सत्तर, और वही तीसरी जो कैटेगरी का जो कॉलेज है इकतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये यहाँ पे शुल्क रखा गया है। अभी अगर आपको पता होगा कि बीएड का अभी तक फॉर्म आया नहीं है SCERT के द्वारा, ठीक है, जल्द से जल्द इनका आना है, क्योंकि अभी फाइनल ईयर का जो एग्ज़ाम है उनका जो रिजल्ट आना है उसके बाद ही जहाँ तक ये संभव है कि आपका बीएड का जो फॉर्म है इस साल के लिए वो आ पाएगा। तो जैसे अगर कोई अपडेट आता है बीएड को लेकर के तो आपको बताया जाएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।